हेलो गाईज मैं शालू मेगवर से शालू शिंग आज मैं आपको हेरकट की वीडियो आपके लिए लेके आई हूँ जो मैंने स्टैप लुक दिया था इनको आगे से लेजर और पीछे से स्टैप इनकी गाईज लेंथ बालों की बहुत बड़ी थी लेकिन इनके नीचे के बा डैमेज हेर थे वो कटिंग करी कट करके एक स्टैट लुक दिया स्टैट में फिर मैंने इनके बाल बराबर बराबर करें फिर मैंने इनकी आगे से एक लेयर ली जो मैंने क्राउन एरिये से उठाई और थोड़ा सा पीछे से लिये बाल और फिर इनकी पीछे से चेक किया श उठाने के बाद फिर दुबारा अच्छे से कॉम किये टैंगल फ्री करें बाल अपने इनके फिर उसके बाद मैंने कट कर दिया इनके बाल गाइस बहुत हैवी थे और मोटे बाल थे और रफ थे बाल बार बार ना उलजे जा रहे थे तो इसलिए मैंने ear to ear parting करी जो मैंने front उपर के बाल काटे थे वो बिल्कुल छोड़ दिये छोड़ने के बाद ear to ear parting करी और बाद में जो पीछे बाल डले होए थे ये देखिए उसमें आपको guideline दिख री होगी तो मैंने आदे नीचे दो parting में बाल लिये आदे उपर के आदे नीचे जो मैंने उपर के बाल लिये थे तो उससे mix करते हुए बालों की cutting करना शुरू गरी जो guideline थी मैं उसी के साथ थोड़ा थोड़ा उपर की तरफ ले जाते हुए cutting करती जा रही थी और बहुत अच्छी layer विसासत बनती जा रही थी ऐसे ही आपको guideline के साथ थोड़ी-थोड़ी cutting करते जाना है और बहुत अच्छे से layer लेती जानी है यह देखिए मैं ऐसे ही धीरे-धीरे ले जा रही हुए 90 degree पे अब मैंने जितने एक्स्ट्रा बाल आ रहे थे वो सारे cut कर दिये मैंने इन बालों की भी 3 पार्टिंग में बाल करे थे क्योंकि इनके बालों बहुँत ज़ादा heavy थे इनके हातों में न सेट नहीं हो रहे थे ग्रिप नि बन रही थी तो इसलिए मैंने तीन बार्टिंग में ऐसे मैंने side से बाल लिये थोड़े से और जो मैंने cutting करी थी उस इनके बाल लिये इनके बीच से और guideline के बाल से लेके mix करते होई cutting करी है और बहुत अच्छे से कटिंग होती गई अप्वर मैंने इनके बाल अच्छे से चेक भी करते गई और नोजिंग करती गई अब मैंने फिर Cit पार साइट से लिया थोड़ा थोड़ा और कट करते गई जो हमने इनकी गाइडलाइन लिए गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ही सारा कट करते गया है और ऐसे ही फिर मैंने इनके आदे बाल सिक्योर करें उपर की तरफ और फिर जो हमने नीचे के बाल रोके होए थे थोड़े तो नीची के लेंद्ट बच्ची थी फिर उस बालों में भी मैंने कटिंग करना शुरू करी जैसे आप देख ही रहे हैं कि मतलब मैंने फिर इनके बालों की लेंद्ट थोड़ी सी और कम भी हुई इसलिए मैंने इनके ज़्यादा छोटे बाल नहीं करे थे फिर उनी बालों में मैं गाइडलाइन के साथ स्टेप सिनके मिक्स करते गई और यह इसमें आराम से स्टेप बनते चले गए और ऐसे ही मैंने इसकी भी बालों की तीन पार्टिंग में डिवाइड किया था नीचे के बालों को भी और ऐसे ही मैंने कटिंग करती गई और फिर जसे मैंने भीी center parting में करते हैं वैसे ही मैंने थोड़ासा side में जाके फिर इनके बालों की guideline लेके बाल cut करती गही और आप guideline के साथ cut करते जाएंगे तो आपको cutting करने में कोई problem नहीं आएगी इसलिए guideline लेना बहुत जरूरी होता है इसलिए ऐसे ही मैंने right side में भी लिया उपर तक इनको बाल ले गई थोड़ा थोड़ा करके उपर ले गई और जो uneven से बाल दिख रहे थे जो guideline से बड़े बड़े दिख रहे थे बस उनको ही काटते जाना है अपने जैसे मैं इस से नीचे से थोड़े से वैसे और रखे थे थोड़े चोटे बड़े ओर रखे थे जो मैंने last में cutting करी थी फिर उनको बालों को लेके मैंने measure करके बराबर करें थे और जैसे मैंने आगे के front के बाल इनके उपर से काटे थे और जो air to air छोड़ रखी थी वही बाल मैंने उपर के बाल कटिंग से थी जो ऐसे बाद छोटे बड़े बाल ओ रखे थी उनकों लिजा के guideline के साथ कट कर दी कट करने के बाद करके बाल करेंगे इतने heavy बालो में भी तो बहुत अच्छी कटिंग आएगी तो इसलिए मैंने इनके भी ऐसे बाल टेंगल फ्री करें स्टेट करें बालों में इनके बाल बहुत रफ रहे थे इसलिए जादा खिछ रहे थे तो बहुत उलज भी रहे थे तो लेकिन आप देखिए मैंने सुल जाएं इनके बाल टेंगल फ्री करें हैं बहुत अच्छे स्टेट करके वही cutting करती गई और आगे से noaching करती गई बस आपने इतना ही करना है और बहुत अच्छी cutting होईगी और आप ऐसे ही guideline लेगे cutting करते जाएंगे तो आपकी cutting साथ के साथ अच्छे से होती जाएगी ऐसे ही मैंने right में करा ऐसे ही मैंने left में करा और इनके देखे बहुत अच्छी cutting होई cutting होने के बाद इनको आगे से बाल और बड़े लग रहे थे जिन्होंने मैंने फिर इनको आगे से V-shape लेके थोड़े से बाल side से, front से इनको जितने चाहिए थे इनसे पूछा फिर इनोंने मुझे बता के बताया कि मेरे को ज़्यादा बड़े भी नहीं चाहिए ज़्यादा छोटे भी नहीं चाहिए तो मैंने इनके बाल थोड़े से चिंसे बड़े रखे क्योंकि जब हम उसकी final setting करते हैं तो थोड़े बाल उसमें भी cutting होते हैं इसलिए मैंने इनके चिंसे थोड़े से बाल बड़े रखे बड़े रखने के बाद मैंने center parting से इनके बाल cutting कर दिये cutting करने के बाद मैंने इनके बाल दोनों को parting में अलग-अलग करे अलग-अलग करे अलग-अलग करने के बाद मैंने इनके बाद थोड़े थोड़े बाल चो लिये थे जितने इनके बाल चोटे चाहिए थे उतने बालों से इनके मिक्स करा आगी की तरफ ले गई आगी की तरफ ले जाके आपने तिर्चा कट करना है थोड़ा सा जो तिर्चा हम कट करते हैं न उससे हम फिर बाल छोड़ते हैं तो वो हमारा layer look दिखता है laser look दिखता है और ऐसे ही मैंने थोड़े बाल ओड़ लिए इनकी guideline ली आगे की बालों की और थोड़ा सा तिर्चा लेके गई तिर्चा cutting करा मैंने अराम से बहुत अच्छे से cutting हुई ऐसे ही मैंने left side से किया और ऐसे right side से किया तो देखिए कितने अच्छा laser look आया है cutting का और वैसे ही मैंने right left side से लिया थोड़ा सा side में आई और इसको भी मैंने तिर्चा cut कर दिया तिर्चा cut करने से cutting बहुत अच्छी होती है और लेयर लुक आती है ऐसे ही मैंने दूसरे साइट से भी लिए थोड़े-थोड़े बाल करके ले के आई और बहुत अच्छे से कटिंग की बस आपको ऐसे ही करते जाना है थोड़ी सी गाइड लाइन बनानी है थोड़ी सी गाइड लाइन के साथ हमने haircut करते जाना है फिर last पर मैंने इनको चेक कराने के लिए dryer किया dryer करने के बाद इनका final look बहुत अच्छा आया था cutting का guys और ऐसे ही मैं थोड़े थोड़े बाल इनके cut करते गई थी तो इनकी थोड़ी वीडियो मिर से थोड़ा miss भी हो गई थी बस लेकिन यह देखिए कितना अच्छा look आया है बालों का इनका बहुत अच्छा था laser look आया था जितना इनको चाहिए था और पीछे से इनका जो step look था उनको बालों को मैंने U-shape में cutting करी थोड़ा साइड में लेगी जो ऐसे uneven से बाल दिख रहे थे जो मैंने U-shape में cutting कर दी क्योंकि मैंने starting में तो इनकी state cutting करी थी तो इसलिए तो अब मैं थोड़ा सा इनको U-shape में ले जारी क्योंकि इनका step जो था वो U-shape में बहुत अच्छा आया इसलिए मैं थोड़े थोड़े मैंने बाल लिये और इनके मैंने U-shape में cutting करती गई वरा लेयर नीचे से लेती गई और बहुत अच्छा हो वरा और फिर बाद में मैंने इनका ड्रायर से लुक दिया और ये देखिए इनका मैंने आगे से आउट कल्स करा पीछे से भी ड्रायर ब्लो ड्रायर करके बाल सेट करें थे इनके मैंने और इनका जैसे ड्रायर किया था ड्रायर करते के साथ इनका लुक अच्छा आता गया था क्योंकि इनके बाल थोड़े हाड थे तो बहुत अच्छे से टन भी हो रहे थे जैसे होते हैं किसी के ज़्यादा ब्लो ड्रायर में जदा महनत भी करनी पड़ रही थी तो हीट आ रही थी तो भी बहुत अच्छे से लग जा रहा था तो वैसे ही मैंने इनके आउट कल्स करें और बहुत अच्छे से इनके बाल सेट किए और अब इसमें देखिए आप के थोड़ा-थोड़ा बाल करके लेना लिया मैंने पीछे आप देखी रहे को इनके बाल कितनी जादा पड़े होए थे बल्कि ये तो और चाहरी थी कि और चोटे हो जाए बाल बट बाद में इनकी सिस्टर आई तो उन्होंने बना किया कि नहीं अब नहीं काटने तो इसलिए मैंने इन बालों में ही अच्छे से फाइनल स्टेप कट कर दिया और ये बहुत अच्छा लुक आया इनका ड्रायर से करते हुए बालों को सेट किया आगे से मैंने आउट करे और पीछे से इन करने के बाद फिर उसको आउट लुक देते हैं तो बहुत अच्छा सा लुक आया है ये देखिए कहा है कितने अच्छे स्टेप बने है इनके बालों के ये मैंने आउट कर्ण में सेट किये थे इनके बाल और बानने के बाद तो बाल बहुत ही जादा अच्छे लग रहे थे और एक एक step न खुल के दिख रहा था कि हाँ step बन गए है long step में आये थे इनका look और आगे से ये देखिए ये cutting आगे से बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही थी और इनके face पे बहुत ज़्यादा अच्छी भी लग रही थी तो thank you guys आप लोगों को मेरा चैनल पसंदा है तो please like my video and subscribe my video